Asslam o Alikum dosto, कैसे हैं आप सब? उम्मीद आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक सब लोगों को अपने अपने घरों में खुश रखे। मैं हूं Isha Javaid और आज आप लोगों के लिए लेके आई हूँ Vanilla chocolate और marble cake की recipe, जिसे बनाना बहुत ही ईजी है, बहुत ही सॉफ्ट, yummy और टेस्टी बनता है। बनाने में बिल्कुल ईजी है, जैसे हम normal vanilla and chocolate cake बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही बन जाता है। चलिए जी इंग्रेडिएंट्स की तरफ चलते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया ऑल पर्पज़ फ्लोर यानी कि मैदा दो कप। इसे मैंने पहले ही अच्छे से छान लिया था। उसके बाद मैंने लिया है यहाँ पर बेकिंग सोडा हाफ स्पून और उसके बाद लिया है बेकिंग पाउडर, ये भी हाफ स्पून। इन सब ड्राई इंग्रेडिएंट्स को हम सबसे पहले अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है एक ब्लेंडर जार, इसमें मैं सबसे पहले लूँगी दो अदद अंडे। उसके बाद इसमें जाएगा ऑयल वन कप, चीनी जाएगी इसमें अब वन कप। उसके बाद इसमें जाएगा Vanilla एसेंस एक चम्मच। अब इन सब चीज़ों को हम लोगों ने पाँच मिनट तक अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेना है ताकि फोमी कंसिस्टेंसी में आ जाए। अब इस बैटर को हम ड्राई इंग्रेडिएंट्स में शामिल कर देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें शामिल करेंगे और फिर इसे मिक्स करते जाएंगे। उसके बाद बाकी बचा हुआ जो बैटर है उसे भी हम इसमें शामिल करेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अगर बैटर हमारा थोड़ा सा थिक रहता है तो हम इसमें मिल्क शामिल कर लेंगे ताकि इसकी कंसिस्टेंसी जो है वो अच्छी आए और केक हमारा कुक होते हुए कच्चा ना रह जाए। ये कंसिस्टेंसी हमारी आई है जो कि थोड़ी थिक है, तो इसमें हम थोड़ा सा मिल्क शामिल करेंगे, तकरीबन three to four, four tablespoon. अब इसे शामिल करके हम लोग अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ हमारा केक की कंसिस्टेंसी जो है वो बिल्कुल अच्छी है। अब हम इसमें से three to four tablespoon batter जो है वो सेपरेट कर लेंगे। इसी दौरान फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए, साथ में दिए गए बेल आइकन पर भी लाजमी क्लिक कीजिए। और यहाँ पे मैंने ले लिया है कोको पाउडर, ये जाएगा एक चम्मच। इसको हम अच्छी तरह से इस बैटर में भी मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे chocolate cake का बैटर जो है वो भी बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो हम लोग यहाँ पे एक लेंगे जिपलॉक बैग और इसमें हम सारा बैटर जो है वो डाल देंगे। यहाँ पे मैंने सारा बैटर जो है वो इसमें डाल दिया और यहाँ पे लेंगे हम लोग केक के लिए मोल्ड, जिसे मैंने अच्छी तरह से ग्रीस करके इस पर बटर पेपर लगा दिए। सारा बैटर जो है हम इस मोल्ड में डाल देंगे। और अगर आप चाहें तो कोई भी स्टील या सिल्वर का बर्तन यूज़ कर सकते हैं, उसमें आप बेक कर सकते हैं, लेकिन ज़रूरी ये है उसे पहले ग्रीस कर लिया जाए। अब इसमें से हम सारे एयर बबल्स जो है वो निकाल देंगे ताकि केक जो है वो हमारा अच्छा बने। और उसके बाद मैंने chocolate cake के लिए जो अलहदा से बैटर रेडी किया हुआ था वो हम लोग इस पर थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएंगे।
जैसे आपको इजी लगे या जैसे आप अपने मुताबिक डिज़ाइन करना चाहते हैं वैसे कर लें। अब मैंने यहाँ पे एक स्टिक ली है जिसकी मदद से मैं इसमें डिज़ाइन बना दूँगी। ये केक दिखने में भी बहुत अच्छा है और खाने में भी बहुत टेस्टी, दो फ्लेवर्स आ जाते हैं इसमें, तो ये बहुत ही yummy और टेस्टी लगता है। यहाँ पे मैंने बड़ा पतीला जो है वो प्री हीट कर लिया था तकरीबन पंद्रह मिनट पहले ही, और उसके अंदर हम लोग अपने एक मोल्ड रख देंगे और इसे कवर करके रख देंगे। इसे कवर करके हमने पहले ऑलमोस्ट थर्टी मिनट्स रखना है बिल्कुल लो फ्लेम पे। अभी हम यहाँ पे तकरीबन ट्वेंटी मिनट्स हुए थे तो मैंने चेक किया था, ये बीच में से भी कच्चा था, तो हमने इसे दोबारा कवर करके रख दिया है तकरीबन ट्वेंटी मिनट्स और के लिए। ये टोटली फोर्टी मिनट्स तक लेता है और केक हमारा जो है वो अच्छी तरह से कुक हो जाता है। यहाँ पे दोबारा मैंने चेक किया है तो केक हमारा जो है वो ऑलमोस्ट डन लग रहा है। एक स्टिक की मदद से मैं चेक कर लूँगी और कोई भी बैटर जो है इस पर लगा हुआ नहीं है। It's means cake हमारा अच्छी तरह से कुक हो चुका है। इसे मोल्ड से निकाल लेंगे और ऑयल की ग्रीसिंग की वजह से आप देखिएगा इसका बटर पेपर जो है वो बहुत इजीली रिमूव हो जाएगा। और ये देखिए जी केक हमारा माशाल्लाह बहुत ही प्यारा लग रहा है, खाने में भी बहुत टेस्टी और yummy बना था। दो फ्लेवर्स आ जाते हैं तो इसलिए खाने में बहुत yummy लगता है। और हमने यहाँ पे इसकी कटिंग कर ली है, आप देख सकते हैं बहुत ही सॉफ्ट है, अंदर से भी बिल्कुल अच्छी तरह से कुक हो चुका है। आप इसे लाजमी ट्राई कीजिए, ये रेसिपी अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।